आइज वेलकम टू जिके एसस्वी ओनलेंग टिटोरियल दिस इस में सतीश एंड वी आर डूइंग यूर जैनके जिके और वीजन क्लासे चल रहे हैं और हम लोगों ने स्टार्ट करा है जमन कश्मीर की हिस्ट्री के साथ क्लेर है तो हमारे अधिंक कुछ क्लासे हो गई है पांच ग्लासे हमने कर दी है यह सिक्स क्लास आज की रहने वाली है और इस क्लास करने से पहले बतातू कि अगर अभी तक आपने हमारा ओफिसल वाट्सप जॉइन नहीं करा तो इस नंबर पे 700633 पे आप मैसेज करके आप मह क्वेशन समझ आ गया होगा आपको क्वेशन ने पूछा है कि मैडिवल कश्मीर का ललित अधित्य किन को बोला जाता है आपके एक चीज़ पहले बता दो कि ललित अधित्य जो है वो किस डाइनस्टी के रूलर थे मतलब किस डाइनस्टी के ग्रेट रूलर थे देखो अब ललित अधित्य मुक्तव पिड़ा ये फाउंडर नहीं थे किसी डाइनस्टी के लेकिन ये इतने ग्रेट रूलर थे कि उस पर्टिकुरर डाइनस्टी के फाउंडर की जगा बार बार इनका नाम लिया जाता है वैल आपको बता दू ये करकोटा डाइनस्टी से से ठीक है क मतलब कि इन्होंने बहुत सारी चीज़ें जीती हुई थी बहुत सारे राज्ये जीते हुए थे किन्होंने जीते हुए थे ललित अधित्य ने अब ये तो क्वेशन यहां पे पूछा गया ना ये उसी चीज़ को रिलेट करके पूछा है मतलब कि मेडिवल कश्मीर में लल मारी जो फर्स्ट वीडियो थी जिसमें मैंने आपको ट्रिक बताई थी ट्रिक टू लर्न फुल हिस्ट्री अफ जमन किश्मीर मैंने सभी चीज़ा आपको बताई इवन पूरा स्ट्रक्चर बता दिया था कि इस तरह से आप तीन सेकें में याद कर सकते हो चले वही चीज़ क को थोड़ा से रिवाइज करते हैं जैसे मैंने आपको बताया हिस्ट्री ओफ जैन के ठीक है अब मैं सारा नहीं करूंगा देखो में एंचेंट वाला पोशन देन उसके बाद मेडिवल वाला पोशन हम लोगों ने शुरू किया है रिवीजन एमसी की उसका तो मैंने कहा थ सबी को क्या थी ट्रिक है मोग आप लोगों को याद होगी उट गुप्ता लोहा दे याद है ना उट गुपता लोहा दे उसके बाद उट गुपता ऊथ को आला गुपता गुपता लोहारा एंड देव दिनwoman ठीकह यह आपके हिंदु रूल में आती है अब हमने शुरू कि मुस्लिम है जो पहली थी इस शामीर डानेस्टी ठीक है और यह शामीर डानेस्टी के अंदर जो most important rulers रहे हैं उनके बारे में हम लोग शामीर डानेस्टी में पढ़ते हैं और आपका यह जो नाम है साहीबुदीन यह इसी शामीर डानेस्टी के अंदर है ठीक है तो मतलब आप सभी को बताया तो, सबसे पहले शामीर डिनस्टी में आये थे शामीर, मतलब पहले ये रूलर रहे, शामीर के बाद आता है यही हमारे साहीबुदीन, ठीक है, साहीबुदीन, सुल्तान साहीबुदीन, इनके बाद आते हैं कुत्बुदीन, ठीक है, इनके बाद सुल्टान हभीब खान कोन है सुल्टान हभीब खान ठीक है यह वो rulers रहे जिन्हों ने शामीरी डिनस्ट्री के अंदर शामीर डिनस्ट्री के अंदर रूल किया ठीक है अब आपको एक चीज़ का idea हो गया मेरा basically आप लोगों को ये करवाने का main मक्सद ये था कि ये जो नाम है, ये किस डानिस्ट्री के अंदर है वो मुझे आप लोगों को बताना था तो ये किस के अंदर आता है, ये शामेर डानिश्ट्री के अंदर आता है ओके, सेकेंड रूलर जो थे आफ्टर, क्या नाम इनका शामीर के बाद जो second ruler थे that was सुल्तान साहिबुदिन clear है और एक चीज मैं आपको सभी को बताना चाहता हूँ कि last video में थोड़ा बच्चों को बहुत जाधा confusion रही थी ये क्या बोलते इसको शामीर के ओपर शामीरी dynasty के जो founder है शामीर इनी को भईया इनका एक नाम था जो इनको दूसरे नाम से बुलाया जाता था वो नाम था Sultan Shamsuddin क्या नाम था Sultan Shamsuddin इनका नाम था और एक्जाम में पूचा गया है इसलिए मैंने ये नाम बताया था आपको I hope आपको clear होगा इस question में मैंने basically क्या समझाया आपको कि इस में question में था कि ललीतादित्य of medieval कश्मीर किन को बोला जाता है medieval में मैंने बताया आपको कि कौन-कौन से आते हिंदू रूर में बढ़ा जोका हूँ कश्मीर Muslim रूर में श्राइट किया तो medieval में ललीतादित्य बोला जाता है सुल्तान साहिबुदीन को क्यों बोला जाता है क्योंकि साहिबुदीन जो है वो भी करकोटा के ललीतादित्य की तरह बहुत ग्रेट रूलर था इसने बहुत साठी जगाएं जीती इसलिए इनको ललीतादित्य बोला जाता है ताउन नोन एज सांधी पूरा ठीक है इसका आंसर है इसका आंसर भी सुल्तान साहिबुदीन ही है देखो सुल्तान साहिबुदीन ने आपने टाउन जो था एक टाउन जो था वो बनाया था जिसका नाम उन्होंने रखा था साहिबुदीन साहिबुदीन पूरा ठीक है और य यही आज के टाइम पे presently इसी को क्या बोला जाता है इसी को बोला जाता है साधी पूर ठीक है clear है चले बढ़ते हैं next question की तरफ next question में पूछा है की which Sultan of Kashmir is called the Orange of Kashmir ठीक है कोन से सुल्तान को कौन से ruler of Kashmir को Orange of Kashmir बोला जाता है तो इसका answer है that is Sultan Sikandar के answer है Sultan Sikandar चले अब यह Sultan Sikandar आप सभी को पता लग गया मैंने अल्रडी बताया यह शामीर डनस्टी के अंदर आए ठीक है शामीर डनस्टी के अंदर इन्होंने रूल किया ओपर मैंने अगर आप देखो यहां पर तो यहां मैंने समझाया हुआ अपको एक सेगिंड यह कहां यह सुल्तान ठीक है कुतुदीन के बाद सुल्तान सीक अंदर ही आए थे देखो आपको जो मैं नाम बता रह हो और देखो रहा हूँ मेरा में मक्सूद हो अपलोकर को कर वादने का पता है क्या कि आपको सीक्वन्स पता लग остав जाता है तो कहानी सेट हो जाती है याद र journéeा अगर सिक्वन्स में चीज़ें proved अवस्त यहाई बोलेंगी नहीं लेकिन आथे हैं अकर अपने तरह आपने qicha आपको पूरा sequence बता रहा हूं कि अगर यह नाम आया है तो यह किस ruler से आया किस dynasty से आया so that कि उस dynasty के related 2-4 और नाम आपको बताऊं तो चीजे revise हो जाएं clear है चली next जो है next question में पूछा है कि who built Khankhe Mola ठीक है Khankhe Mola जो है सिर्णगर का वो किनों ने build किया तो इसका answer भी है Sultan Sikandar ठीक है Sultan Sikandar चली next question आप लोगों के सामने question में पूछा गया है कि who was also known as Sahi Khan क्या who is who was sorry who was was also known as Sahi Khan तो इसका जो answer है देखो question आप पूछा है कि साही Khan किनको बोला जाता था मतलब किस सुल्तान को साही Khan भी बोला जाता था also मतलब भी बोला जाता था मतलब उसको अलड़ी कोई और नाम होगा तो इसका जो answer है that is Sultan Jainul Abidin Sultan Jainul Abidin देखिए एक चीज़ में आपको बतातो मैंने अभी की आपको शामीरी डिनस्टी के बारे मतलब गारे में बताया सबसे पहले शामीर आए ठीके जिनको सुल्तान सम्चुदिन भी बोला जाता था शामीर के बाद को नाए साहिबुदीन आए फिर उसके बाद को नाए कुद्बुदीन आए फिर उसके बाद को नाए फिर उसके बाद सिकंदर आए फिर सुल्तान सिकंदर आए फिर सुल्तान सिकंदर के बाद को न आए जैनूल अभी दिन आए जैनूल अभी दिन ठीक है अब उसके बाद सुल्तान हभीब खान सुल्तान हभीब खान ठीक है सुनो भईया हम लग इनकी बात कर रहे हैं यहाँ पे सुल्तान जैनूल अभी दिन मतलब यह देखो आप सुल् That is Bolid Shah, ठिके 각 को बोला जाता है, जिसका मतलब था Great Ruler, Great Ruler या Great King आप कुछ भी बोल सकते हो, ठिके, उसके साथ साथ, यही वो person है, जिनको Aqbar of Kashmir भी बोला जाता। क्या? Aqbar of Kashmir इनको बोला जाता था, उसके बाद, इनका जो time period था、 इनका जो टाइम पिरिड था उसको golden पिरिड गोल्डन एरा माना जाता है कश्मीर इस्ट्री का golden golden age of कश्मीर माना जाता है जब इन्होंने rule किया था golden age of कश्मीर और आप सभी को बताओं कि यह जो पश्मीना शॉल है पश्मीना शॉल हो गया पश्मीना शॉल ठीक है उसके साल साल जितना भी वुडन आर्ड कि टेक्चर जो है यह सारा बया इनी जैनूल अभी दीन की ही देन है इनी बदे ने यह सारी जीज़ें इंटरड्यूस करी है है clear है तो इस question में साही खान के साथ साथ आपको और कितनी चीज़ है मैंने बताई कि बूट्शा भी इनको बोला जाता है ठीक है that is a great ruler उसके बाद इनी ने पश्मीना इन्होंने इन्टर्ड्यूस किया था Ark कौन सा आठ पश्मीना जॉल वला आर्ट हो गया I अगर मोवां इन बता चुकांग एक प्रेएं एक शॉन ने इनले रे connectivity कर चुका तयो आप 2007 ये मैंने बताया आपको कि प्रस्मीन शौर जो है उसका आट वो हिरने ने इंट्रद्यूस किया था अब आपको प्रस्थ्थ्थ्थ्ट गरिम्न हार्ट गर्लाजियने काम उन्हेंcheल कि इस की यह जो लिए रिटन बाई यूद बाटा द्वारा लिखी गई है अब जो इन्हों ने इसका इसका टाइटल क्या है उसका टाइटल क्या है तो इसका जो टाइटल अट इस जैन प्रकाश के आंसर जैन प्रकाश ओके चले next question आप लोगों के सामने question में पूछा गया है कि which is the first wooden bridge of Kashmir ठीक है for the first wooden bridge of Kashmir तो इसका जो answer that is Jan Kadal क्या Jan Kadal भाई पहला wooden bridge जो built हुआ था शिर्नागर में उसका नाम था Jan Kadal और किनो ने बनाया था जैनुलबी दिने बनाया था क्या बनाया था देखो यहां पर अब लोग लिख सकते हैं first देखो अब लोग आसा लिख सकते है first wooden bridge भाई important है note कर लेना ठीक है first wooden bridge in Shrinagar क्या नाम था उसका that is Jan Kadal ठीक है और किन के तौर बनाया था यह बनाया था यह बनाया था जैनुल अभी दिन द्वारा जो हम लोग पढ़ रहे हैं जैनुल अभी दिन ठीक है इनके तौर एक artificial lake भी बनाये थी ठीक है artificial island भी बनाये थी वुलल लेक के ओपर उसका जो नाम है next question में add-on किया मैं बता तौ आपको ठीक है चलिए clear है यह वाले question चलिए next question के अगर हम बात करें चलिए question आ गया कि जो artificial island है बुलल लेक के ओपर जो किनो ने बनाया था जिसका नाम है आप वह किन के द्वारा बनाएगी आप सभी को मैं बताई चुका हूँ अल्रडी चैनोल अभी दिन ने बुड़न फर्स्ट बुड़न ब्रिज बुड़न ब्रिज जिसका नाम था देखो इनी के नाम के साथ है यह चैन कडल ठीक है और वहीं पर अगर हम बात करें next is artificial आप लेंड जिसका जो जिसका नाम है जैन लेंग ठीक है यह दोनों कोशन बड़े इंपॉर्टेंड आप बार बार एक्जाम में पूछे जाते हैं यह दोनों चीजे जैनोल अभी दिन द्वारा बनाईगी है याद रखना अगर आपने मुझे नहीं पता आइचली मैंने एक कमेंट आप लोगों के देखें कि उस कमेंट में आई स्वेर बच्चों ने इतनी गलतियां करी है एक जगह तो किसी ने कमेंट लिखा था कि यह जो राश्तरंगनी है यह जैनोल अभी दिन ने इसको ट्रांसलेट किया है मैं का भाई तुम पता नहीं कहां से पढ़ा ठीक है बाकी मैं चीज़ बता दूँ कि अगर आपको प्रॉब्लम है आपके जीके वाले पोश्चन में तो आप हमारा वाट्सअप ग्रूप जो है ओफिशल वाट्सअप ग्रूप है जिसका वाट्सअप नमबर है 7006332724 आप इसमें वाट्सप में नमबर में मैंसेज करो मैं बहुत जब पूरा फुल फ्लेज लाइब कोर्स लाने वाला हूं मतब लाइब सेशन जो है वह स्टार्ट करने वालों कोशिश करूँगा आप लोगों की कंफूजन दूर कर सेकूं ठीक है चली नेक्स क्वेशन में पूचा है कि इस परी इजी कोशन बएब कोशन में इसका इसका इब कोर विहां एओं पुछा जाता है कि बागों अबूट औरुनर के इसका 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 इम पूपकिर इने लेज़ों में इसका रूसट की बात करें टो इसका इंबिदर यूसफ दूशिफ शा चक दूशिफ शा चक अब मज़े की बाद एक और चीज बताऊं इनकी शादी जो हुई थी वो कि इनके साथ हुई थी एक पोईटिस्टी जिनका नाम था हवा खातून ठीक है जिनने 19 गेल ऑफ कश्मीर भी बोला जाता है ठीक है तो उनके साथ basically ऐसे उनका ना जाना जाता था उनके नाम से जाना जाता था हवा खातून ठीक है और इन्हीं को क्या बोला जाता था इन्हीं को बोला जाता था और गाजी चक जो है वो originally कौन थे डार्ट थे अब इसमें important rulers कौन थे यूश्व चाचक शादी किसे हुई थी हबाख खातून से जिसे क्या बोला जाता है also known as also known as known as 19th girl of Kashmir तो वह यह है आप लोगों के आज का कारेक्रम अगर अच्छा लगा तो comment में लिख देना जैनके जीके विद सदीश सर ठीक है यह comment में लिख देना अगर आप मुझे पता लग जाए आपना पूरा देखा है ठीक है बागी मिलते हैं next video में thank you so much take care ध्यान रखे अपना बाबाए take care